हेलो एवरीवन, मैं हूँ RUCHI और DoitwithRUCHI में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे Parle G biscuit से केक बनाना। तो फिर आइए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं केक बनाना। केक बनाने के लिए चार पैकेट मैंने यहाँ पर Parle G biscuit लिए हैं, पाँच रुपये वाले पैकेट हैं। और Vanilla essence लेंगे एक छोटी चम्मच। मैंने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल लिया है दो बड़े चम्मच, आप इसकी जगह बटर भी यूज कर सकते हैं। एक आधी छोटी चम्मच है Baking powder और चौथाई छोटी चम्मच बेकिंग सोडा। कुछ ड्राई फ्रूट्स हैं, काजू और बादाम है, इन्हें मैंने कट कर लिया है। और दो कप दूध है, आधी कटोरी पिसी हुई चीनी लेंगे। बस इन पैकेट को फाड़ लेंगे और बिस्किट को तोड़ लेंगे टुकड़ों में और इसको हम एक ग्राइंडर में इसका एक पाउडर तैयार करेंगे। बस ऐसे बिस्किट को तोड़ के हमें डालना है इस मिक्सी में, टुकड़ों में तोड़ लेंगे जिससे कि इनको, इनका पाउडर तैयार होने में कोई दिक्कत ना हो। और एक बार में सारे बिस्किट नहीं डालेंगे, आधे आधे करके डालेंगे। बस इसका एक पाउडर तैयार कर लेंगे। इसको हम छान लेंगे और जो कुछ भी एक्स्ट्रा पार्ट थोड़ा बहुत टुकड़े बचेंगे उनको हम जो दोबारा बिस्किट पीसेंगे उसमें हम डाल देंगे। बस इसको हमने फिर से डाल दिया और हमारे बचे हुए बिस्किट हैं इनको भी हम टुकड़ों में तोड़ के ग्राइंड कर लेंगे और एक पाउडर तैयार कर लेंगे। बस हमारा पाउडर बिस्किट का तैयार है। अब हम इसमें बचा हुआ अपना सामान डालेंगे। यहाँ पर मैंने आधी कटोरी चीनी ली है, चीनी को पीस लिया था मिक्सी में, इसका एक पाउडर तैयार कर लिया था, इसको भी मिला देंगे अच्छे से। अब यहाँ पर हम अपना ऑयल डालेंगे, दो बड़े चम्मच है। ये है सोडा, Baking powder और कुछ ड्राई फ्रूट डालेंगे, कुछ बचा लेंगे गार्निशिंग के लिए और मिला देंगे इनको। और अब दूध डालते हुए इसका एक पेस्ट तैयार करेंगे। दूध थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे, एकदम से नहीं डालेंगे, जैसा हमें ज़रूरत लगेगा हम उसी हिसाब से दूध डालते हुए इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। मैंने यहाँ पर एक छोटी चम्मच कोको पाउडर डाला है, इससे केक का टेस्ट है वो चॉकलेटी आएगा, एकदम चॉकलेटी केक लगेगा। आप इसको स्किप भी कर सकती हैं, अगर आपके पास नहीं है तो आप ना डालें। बिस्किट का केक ऐसे भी बहुत अच्छा बनता है, बहुत टेस्टी लगता है। और बस अब दूध डालते हुए और इसको मिलाते हुए इसका हम एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। दूध डालते हुए हम अपना एक पेस्ट तैयार करेंगे, इसको एक ही दिशा में चलाते हुए इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। बस हमारा पेस्ट बन चुका है, आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी, बस ऐसी ही कंसिस्टेंसी रखनी है इसकी।
ना तो ज़्यादा गाढ़ा रखना है और ना ही ज़्यादा पतला करना है। यहाँ पर एक छोटी चम्मच Vanilla essence डाल रही हूँ, आप इसकी जगह इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। बस अब अपने केक को बेक करने के लिए मैंने ये बर्तन लिया है, आप इसकी जगह कुकर या कढ़ाई में भी केक बेक कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर बालू लिया है, आप इसकी जगह नमक भी ले सकते हैं। अब हम जिस बर्तन में केक को बेक करेंगे उसको प्री हीट करने के लिए रख देंगे। बस ऐसे बालू इसमें फैला देंगे और 10 मिनट मीडियम फ्लेम पे रख देंगे। अब हम अपना केक टिन तैयार कर लेते हैं। अगर आपके पास बटर पेपर है तो आप बटर पेपर यूज़ कर लें, अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो बस केक टिन में ऑयल लगा के और थोड़ी सी Maida स्प्रिंकल कर लेंगे और इसको हम बाहर निकाल देंगे इस तरीके से। इससे भी केक बिल्कुल चिपकता नहीं है, अच्छे से बन जाता है। लेकिन मेरे पास यहाँ पर बटर पेपर था तो इसलिए मैं बटर पेपर यूज कर रही हूँ। बस इस तरीके से बटर पेपर लगा के इसके ऊपर भी ऑयल लगा देंगे। केक टिन हमारा तैयार हो चुका है। अब हम इसमें अपना बैटर डाल देंगे। अगर आपके पास इस तरीके का कोई केक टिन नहीं है तो आप कोई भी बर्तन राउंड शेप का भी ले सकते हैं, स्टील का बर्तन भी ले सकते हैं, उसमें भी केक काफ़ी अच्छे से बेक हो जाता है और कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। इसको थोड़ा सा टैप कर देंगे जिससे कि इसके एयर बबल्स हैं वो निकल जाएं। बस बर्तन भी हमारा प्री हीट हो चुका है। अब इसमें हम एक स्टैंड रख देंगे और इसमें हम अपना केक टिन रख देंगे। आपको काफ़ी संभाल के रखना है क्योंकि ये बर्तन गर्म है। इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। अब हम अपने केक को ढक करके मीडियम टू लो फ्लेम पे 30 से 35 मिनट के लिए रख देंगे। 30 मिनट हो चुके हैं। अब हम अपना थोड़ा सा केक चेक कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक चाकू डाला है, लेकिन हमारा केक अभी अंदर से बेक नहीं हुआ है, ये चाकू में चिपक रहा है। तो हम अभी इसको 10 मिनट के लिए और ढक के रख देंगे। 10 मिनट बाद हमने फिर से खोल के देखा तो अब फिर से एक बार चेक कर लेते हैं। हमारा केक बेक हो चुका है, अब ये चाकू में नहीं चिपक रहा है। तो अभी इसको हम निकाल लेंगे बाहर, ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब तक ये पूरी तरीके से ठंडा नहीं हो जाता तब तक इसको हम केक टिन से बाहर नहीं निकालेंगे। केक को डेकोरेट करने के लिए पार्ले जी का बिस्किट है, इसका पाउडर तैयार कर लेंगे। चॉकलेट है, जैम्स हैं। Parle G biscuit को मिक्सी में पीस कर उसको एक पाउडर तैयार कर लिया है और उसमें एक छोटी चम्मच कोको पाउडर डाल दिया है जिससे कि इसका कलर बिल्कुल चॉकलेट जैसा हो जाएगा। इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डाल के इसका एक डो तैयार कर लेंगे, बिल्कुल सॉफ्ट सा इसका डो। इससे हम रोज़ फ्लावर बनाएंगे, उसी से अपने केक को हम डेकोरेट करेंगे। इसमें दो बड़ी चम्मच दूध यूज हुआ है। अगर आपको लगे कि आपका डो थोड़ा सा टाइट है तो थोड़ा और दूध डाल के इसको बिल्कुल सॉफ्ट डो तैयार कर लेना है। और बस छोटी-छोटी गोलियां बना के इस तरीके से आप देख सकते हैं, बस ऐसे ही रखते जाना है एक के ऊपर। यहाँ पर मैंने छः बनाई हैं गोलियाँ। अब इसको हमें फोल्ड करना है बस इस तरीके से। बहुत ही आसानी से ये फोल्ड हो जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है। और इसको हम बीच से चाकू से कट कर देंगे। इससे बहुत ही बढ़िया रोज़ फ्लावर बनके तैयार होता है। आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया रोज़ फ्लावर बना है। और जितना बचा है बिस्किट उससे भी हम सारे रोज़ फ्लावर बना लेंगे। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलना। देखिए कितना बढ़िया रोज़ फ्लावर बना है।
और बस इसी तरीके से हम अपने सारे रोज़ फ्लावर तैयार कर लेंगे। अब केक हमारा ठंडा हो चुका है, इसको हम अपने केक टिन से निकाल लेंगे। बहुत ही आसानी से ये बिल्कुल बाहर निकल के आ जाएगा। बस ये बटर पेपर है, इसको हम हटा देंगे। बस आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया स्पॉन्जी केक बन कर के तैयार हुआ है। खाने में भी बहुत अच्छा, बहुत ही टेस्टी लगता है। अब हम अपने केक को डेकोरेट कर लेंगे। चॉकलेट ही उनको ग्रेट कर लिया है, जैम्स हैं और रोज़ फ्लावर जो बिस्किट से बनाए थे, बस उसी से हम अपने केक को डेकोरेट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया लग रहा है केक, खाने में भी बहुत अच्छा, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप ज़रूर एक बार ट्राई करें। Thanks for watching.